नमस्कार साथियों, आप सभी का स्वागत है आपके अपने चैनल INDOLIYA G में। दोस्तों आज हम डिस्कस करेंगे NTPC की Cut Off के बारे में। दोस्तों जो कि कल आंसर की रिलीज हो गई थी 16 तारीख को, और आप सभी लोगों ने देख ली, देख भी ली होगी और अपने मार्क्स भी पता कर लिए होंगे। और जिन्होंने नहीं देखी है साथियों ने, वो अभी भी देख लें, आरआरबी की साइट पर आंसर की दी हुई है। तो दोस्तों जो Cut Off होती है वो कुछ फैक्टर पर डिपेंड करती है, उनको हम डिस्कस करेंगे और आपको वह समझने हैं। और आपके लिए ये वीडियो बहुत ही हेल्पफुल रहेगी, क्योंकि आपको पता चल जाएगा कि हमको cbt2 की तैयारी करनी है कि नहीं करनी है। और जिन भी साथियों के कम मार्क्स आए हैं, जिनको लगता है कि नहीं हो पाएगा, वो क्या करें, अब वो क्या करें, इसके लिए भी हम बताएंगे। तो वीडियो को बस पूरा देखें आप। तो दोस्तों हम उन फैक्टरों को समझते हैं। तो इस बार जो NTPC 2019 था उसमें टोटल वैकेंसी कितनी थी? तो दोस्तों उसमें टोटल वैकेंसी थी 35,208। टोटल वैकेंसी थी 35,208, अलग अलग जोन में डिवाइड थी दोस्तों, ये बटी हुई थी। और अटेंडेंस सबसे अच्छा रोल रहता है अटेंडेंस का। तो दोस्तों अटेंडेंस 50 से 60% अटेंडेंस रही थी। और जो कैंडिडेट ने एप्लीकेशन फॉर्म डाले थे वो थे एक करोड़ छब्बीस लाख, एक करोड़ छब्बीस लाख कैंडिडेट ने फॉर्म डाला था, उसमें से 50 से 60% कैंडिडेट एग्जाम देने गए। तो यानी कि 55 से 60 लाख कैंडिडेट ने एग्जाम दिया, 55 से 60 लाख कैंडिडेट ने एग्जाम दिया। और दोस्तों नॉर्मलाइजेशन का बहुत ही बड़ा रोल होता है, तो नॉर्मलाइजेशन से बहुत ही फ़र्क पड़ता है Cut Off पर। लेकिन इस बार ज़्यादा फ़र्क नहीं पड़ेगा, क्योंकि जो एग्ज़ाम हुए थे वो सभी का पैटर्न सेम ही था, थोड़ा बहुत तो पड़ेगा ही। तो दोस्तों जो कैंडिडेट कितने लिए जाएंगे cbt2 के लिए, cbt2 के लिए कितने कैंडिडेट अपीयर किए जाएंगे? तो दोस्तों जो वैकेंसी थी उनका 20 गुना कैंडिडेट लिया जाएगा, वैकेंसी का 20 गुना कैंडिडेट लिया जाएगा, यानी कि कैंडिडेट हो जाते हैं 7 लाख से ज़्यादा, 7 लाख से ज़्यादा कैंडिडेट लिए जाएंगे। तो दोस्तों 7 लाख बहुत बड़ी संख्या होती है, तो 7 लाख कैंडिडेट लिए जाएंगे। और दोस्तों जो वैकेंसी 2015 में आई थी वो थी अठारह हज़ार दो सौ बावन, अठारह हज़ार दो सौ बावन वैकेंसी थी, यानी कि इस बार की वैकेंसी की आधी वैकेंसी थी, इस बार दोगुनी वैकेंसी है 2015 की वैकेंसी से। और दोस्तों जो टोटल अटेंडेंस थी उस समय 2015 में वो 60 से 65% थी, और जो टोटल कैंडिडेट ने एप्लीकेशन फॉर्म डाला था वो 92 लाख, बानवे लाख साथियों ने इसमें अप्लाई किया था। तो दोस्तों जब इन दोनों का निकालेंगे कि कितने स्टूडेंट ने एग्ज़ाम दिया तो लगभग सेम ही रहेगा, पचपन से साठ लाख, पचपन से साठ लाख कैंडिडेट ने एग्ज़ाम दिया था। और दोस्तों उस समय जो कितने cbt2 के लिए अपीयर किए गए थे वो पंद्रह गुना, और इस बार बीस गुना लिए जा रहे हैं, इस बार बीस गुना लिए जा रहे हैं। तो Cut off पर फ़र्क पड़ेगा, जो पिछली वैकेंसी पिछली Cut off थी उससे इस बार कम रहेगी, इसका ये अनुमान लगाया जा रहा है कि इस बार कम रहेगी वैकेंसी। तो दोस्तों हम आपको Cut off दिखाते हैं। जो कैंडिडेट पिछली बार पौने तीन लाख कैंडिडेट लिए गए थे, लगभग पौने तीन लाख कैंडिडेट लिए गए थे, इस बार सात लाख कैंडिडेट लिए जा रहे हैं। ये बहुत ही ज़्यादा कैंडिडेट हो जाएंगे दोस्तों। तो आपके ये Cut off दी हुई है दोस्तों, जोन वाइज Cut off है, आप इसको देख लें, स्क्रीनशॉट ले लें इसका। और अगर आपके इतने मार्क्स आ रहे हैं, अगर आपके इतने मार्क्स आ रहे हैं, ये नॉर्मलाइजेशन वाले मार्क्स हैं, अगर आपके रॉ मार्क्स इतने आ रहे हैं तो आपको cbt2 की तैयारी में लग जाना चाहिए और अपनी तैयारी को और ज़्यादा बूस्ट करना चाहिए। दोस्तों आपको कोई नहीं रोक सकता है सीबीटी वन क्वालिफाई होने में। तो दोस्तों और इससे कम भी आ रहे हैं दस पाँच नंबर, तो भी आपको अपनी तैयारी में लग जाना चाहिए, क्योंकि इस बार इससे ज़्यादा Cut off नहीं जा सकती, इससे कम ही Cut off रहनी है। जितने भी ये मार्क्स हैं उन सबसे कम Cut off रहनी है। दोस्तों इससे ये पता चलता है कि अपने अपने जोन की जो Cut off है उसको आप देख लें, और इतने अगर मार्क्स आ रहे हैं तो आपको cbt2 में अभी से लग जाना चाहिए, क्योंकि जब डेट आएगी तो आपके पास समय नहीं रहेगा, ज़्यादा समय नहीं देगा railway, बहुत ही तेज़ी से एग्ज़ाम कराए जा रहे हैं। तो दोस्तों आप अभी से अपनी तैयारी को बूस्ट करें और इसका स्क्रीनशॉट ले लें, अपने अपने सभी जोन वाइज दी हुई है दोस्तों। और जो रेड कलर से हैं वो जोन की हाईएस्ट रही थी Cut off, जैसे कलकत्ता है, चंडीगढ़ है। और दोस्तों जो ग्रीन कलर से हैं उनकी कम रही थी, मालदा है, मुजफ्फर मुजफ्फरपुर है, रांची है, जो पटना है दोस्तों, ये सब की कम रही थी Cut off. तो दोस्तों अगर आपके इतने मार्क्स आ रहे हैं तो आप अपनी तैयारी में लग जाइए। और जिन भी साथियों के मार्क्स बहुत कम आ रहे हैं, जिनको लग रहा है कि नहीं हो पाएगा, तो वो क्या करें, उनके पास दोस्तों एक मौका और है, ग्रुप डी का एग्ज़ाम होने वाला है, उसके लिए टाइम है, तो आप ग्रुप डी के लिए तैयारी में लग जाएं। तो दोस्तों आप ग्रुप डी की तैयारी में जुट जाएं और हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें, वहां पर भी ग्रुप डी की तैयारी कराई जा रही है। तो दोस्तों वीडियो को लाइक कर दें और अपने कमेंट में मार्क्स बताएं, कितने अटेम्प्ट थे, और जोन बताएं, कैटेगरी बताएं दोस्तों, जिससे हम और भी एनालिसिस कर पाएंगे। और दोस्तों चैनल को सब्सक्राइब कर लें। Thank you, all the best.